A court room drama without a court room, इस लाइन के साथ शुरू करते हैं फिल्म चेहरे का रिव्यू। कोर्टरूम ड्रामा पर बहुत सी सफल Bollywood फिल्में बनी हैं और इस तरह की फिल्मों को पसंद करने वाले दर्शकों की संख्या भी अच्छी खासी है। रीजन की कोर्टरूम ड्रामा में थ्रिल सस्पेंस का एक अच्छा मिश्रण देखने को मिलता है, अगर फिल्म के डायलॉग्स अच्छे लिखे गए हों तो। दूसरी तरफ अगर केवल सस्पेंस और थ्रिलर फिल्मों की बात करें तो जैसे कि मैं हमेशा से कहता हूं कि लोकेशन एक इंपॉर्टेंट पार्ट होता है इस तरह की फिल्मों का। ऐसे में रात, बारिश या फिर बर्फीली वादियों के बीच एक सस्पेंस थ्रिलर घटना घटे तो फिल्म के साथ एक एक्स्ट्रा जुड़ाव सा हो जाता है। चेहरे फिल्म में कोर्टरूम ड्रामा की सरगर्मी और बर्फीली वादियों की ठंडक को मिक्स करके इन बर्फीली वादियों के बीच कोर्टरूम ड्रामा को सेट किया गया है। फिल्म की कहानी है एक ऐसे सफल इंसान समीर यानी Emraan Hashmi की, जो दिल्ली से करीब 250 किलोमीटर दूर अपनी कार से दिल्ली आने के रास्ते में है और खराब मौसम उसे एक ऐसे घर में रुकने पर मजबूर कर देते हैं जहां कुछ बूढ़े रिटायर्ड लोग रहते हैं। Emraan Hashmi का ये बूढ़ों का ग्रुप गर्मजोशी से स्वागत करता है, ड्रिंक्स ऑफर करता है और रात में रुकने के लिए भी कहते हैं। ऑब्वियसली इस तरह की कहानी हो तो अपने आप एक सस्पेंस का माहौल बनने लगता है और ऊपर से इन बूढ़ों के समय-समय पर जिस तरह के फेस एक्सप्रेशंस देखने को मिलते हैं वो मेरी बात को और सच साबित करते दिखते हैं। अमिताभ बच्चन इन बूढ़ों में से एक है जो एक वकील रह चुके हैं और Annu Kapoor भी एक रिटायर्ड लॉयर हैं, धृतमान चैटर्जी एक जज रह चुके हैं और Raghubir Yadav, जिनके बारे में देर से पता चलता है कि वो क्या करते थे, और ये फिल्म में एक एक्साइटिंग कड़ी साबित होती है। उनके प्रोफेशन के बारे में पता चलता है तो थोड़ा अचंभा जरूर होता है। साथ में Siddhant kapoor जॉय की भूमिका में है और रिया चक्रवर्ती इन सारे बूढ़ों का खाना वगैरह बनाती थी। फर्स्ट हाफ में कहानी का सेटअप होता है, यानी कहानी उस ओर बढ़ती है कि लगने लगता है मानो कुछ अलग होने वाला है। स्क्रीन प्ले मिला-जुला कहा जा सकता है, कुछ खामियां कुछ अच्छाइयां, लेकिन सेकंड हाफ एक्सपेक्टेशंस पर खरी नहीं उतरती और क्लाइमैक्स के 15 मिनट में कहानी बिखरी सी लगती है। फिल्म में जहां किसी सोशल मैसेज की जरूरत नहीं थी, वहां 15-20 मिनट अमिताभ बच्चन का भाषण कहानी में जबरदस्ती घुसाई हुई सी महसूस होती है। फिल्म के ओपनिंग क्रेडिट्स में जिस प्रकार से अमिताभ बच्चन कैमरे को फॉलो करते हुए कुछ शेरो शायरी करते हैं, उससे लगने लगता है कि कुछ अलग होगी ये फिल्म, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया। फिल्म का बड़ा पार्ट ऐसा है जिस पर आप बहुत सी फिल्में ऑलरेडी देख चुके हैं। एक छोटा सा एग्जाम्पल है फिल्म जिस्म। एक्टिंग की बात करें तो Emraan Hashmi का काम अच्छा है, जिस तरह का उनका रोल है उन्होंने उसमें अपना Best देने की कोशिश की है, लेकिन फिर वही बात कि end of the day actor तो डायरेक्टर के हाथों की कठपुतली होते हैं, वो उन्हें जिस तरीके से पर्दे पर दिखाएंगे वो वैसे ही दिखेंगे।
Amitabh Bachchan की एक्टिंग को लेकर हम तो क्या ही उंगली उठा सकते हैं। पूरी फिल्म में वो अपना असर छोड़ने में कामयाब रहते हैं, बट जैसे कि मैंने बताया लास्ट के 15 मिनट के भाषण को बेवजह डाला गया और इस जबरदस्ती का असर उनके किरदार पर भी पड़ता है। इस सीन में अमिताभ बच्चन को पिंक का अमिताभ बच्चन बनाने की कोशिश नजर आ रही थी। Annu Kapoor के साथ भी ऐसा ही रहता है। रिया चक्रवर्ती के शुरुआती सीन देखकर लगा कि ये फिल्म की एक अहम कड़ी निकल कर आएंगी। उनकी चुप्पी और डरे सहमे भाव तक तो वो ठीक लगी, लेकिन जब उनके किरदार में हल्का सा पागलपन दिखा तो वो अपने दायरे से थोड़ा बाहर होती दिखी, यानी थोड़ी ओवर लगने लगती है और अंततः उनका रोल भी जाया सा ही लगने लगता है। Siddhant kapoor का होना ना होना बराबर सा ही था। फिल्म में वो गूंगे बने हैं तो डायलॉग्स उनके पास था नहीं, कुछ एक फेस एक्सप्रेशंस हैं जहां वो बहुत मामूली लगे। डायरेक्शन की बात करें तो रूमी जाफरी यहां उतना प्रभावित नहीं कर पाते। फिल्म में एग्जीक्यूशन की कमी लगी, शायद एक अच्छी कहानी एक अच्छा एंड नहीं दे पाई। ना डायरेक्टर और ना ही स्क्रीन प्ले राइटर, मेनली इसका दोष स्क्रिप्ट राइटर को ज्यादा जाता है। फिल्म में जब एक चीज बिगड़ती है और बाकी के डिपार्टमेंट उसे वैसे ही चलने देते हैं तो रिजल्ट भी खराब ही निकलता है। अगर स्क्रिप्ट को डायरेक्टर की मंजूरी थी, स्क्रीन प्ले राइटर ने उस पर आपत्ति नहीं की, तो आगे एक्टर्स भी क्या करें। सेकेंड हाफ का स्क्रीन प्ले कई जगह सुस्त नजर आता है। फिल्म का बैकग्राउंड म्यूजिक बहुत हल्का लगता है, जबकि इस तरह की फिल्मों में बीजीएम एक महत्वपूर्ण रोल अदा करता है। लोकेशंस बहुत खूबसूरत है, कुछ अच्छे कैमरा एंगल से उस खूबसूरत लोकेशन जिसमें वीएफएक्स का भी यूज किया गया है वो देखने को मिलता है। हालांकि वीएफएक्स भी उच्च दर्जे का नहीं था, स्पेशली लास्ट के सीन में। कुछ जगह डायलॉग्स अच्छे हैं, कुछ एक शायरी भी आपको पसंद आएगी, लेकिन इसे आप स्क्रीन प्ले की कमी समझिए कि कुछ एक घटनाएं या डायलॉग जो दिखा चुके होते हैं ऑलरेडी फिल्म में, वो हमें किसी और एक्टर से बुलवाकर दोबारा से सुनवाया जाता है, यानी रिपीटेड डायलॉग सुनने को मिलते हैं। For example Amitabh Bachchan already बोल चुके होते हैं कि अगर मैं ये केस हारा तो ये प्रोफेशन छोड़ दूंगा, और उसके बाद फिर एक बार दूसरा एक्टर ये बताता है कि अगर वो ये केस हार गए तो ये प्रोफेशन उन्हें छोड़ना पड़ेगा। मतलब आजकल तो बिना कुछ बोले भी दर्शक सीन को समझ लेते हैं, ऐसे में दो-दो बार बोलकर बताने का क्या मतलब। ऑडियंस ऑलरेडी बहुत स्मार्ट है। कुछ सीन्स अटपटे फील होते हैं, गन की गोली से ज्यादा तेज मैसेज किया जा सकता है, डजंट मेक्स एनी सेंस। आप फिल्म देखेंगे तो समझेंगे इसे। इसके अलावा Emraan Hashmi बोलते हैं कि लॉयर्स से वो दूर ही रहते हैं। ये बात उन्होंने तब बोली जब अमिताभ बच्चन वहां पर नहीं थे, बट बाद में अमिताभ बच्चन खुद उनसे बोलते हैं आपको लॉयर्स पसंद नहीं है। ये कुछ गलतियां हैं जो इजीली पकड़ी जा सकती है। फिल्म का फर्स्ट हाफ एक आस जरूर जगाता है, बट सेकेंड हाफ निराश करता है। बट स्टिल Emraan Hashmi और अमिताभ बच्चन बाकी के डिपार्टमेंट्स की गलती की भरपाई का प्रयास जरूर करते हैं, बट शायद जितनी भरपाई कर पाते हैं वो फिल्म को सफल बनाने के लिए काफी नहीं दिखती मुझे, क्योंकि खूबसूरत लोकेशंस और सस्पेंस ड्रामा का कॉम्बिनेशन भाता है, तो उसके लिए थोड़ी नरमी के साथ फिल्म को देता हूं ढाई स्टार।
बाकी आप डिसाइड कीजिए कि ये फिल्म आपको देखनी है या नहीं। वैसे भी पांच बार फिल्म की रिलीज डेट अनाउंस होते होते अब जाकर फिल्म रिलीज हो पाई है। फिल्म की शूटिंग 10 मई 2019 को ही शुरू हो गई थी, यानी 14 जून से एक साल पहले। Have a nice day and take care.